नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल गाड़ानिंग नॉलेज में आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग एक बहुती खुबसुरत फूल के पोधे के बारे में चर्चा करेंगे और इस फूल का नाम हो गया सेलोसिया दोस्तों, इस पोधे की एक खासियत है कि इस पोधे में फूल बहुत जल्द आ जाते है आपको ये जानकर काफी हैरानी होगी कि इस पोधे में चार पत्ते आने के बाद इसमें फूल आने का प्रोसेस चालू हो जाता है दोस्तो अगर आप इस पौधे को ज़्यादा घना बनाना चाहते हैं मतब इसका ग्रोथ अच्छा चाहते हैं तो इसका फूल को हटा देना होगा क्योंकि एक बार इसमें फूल आने के बाद फिर फूल की ही ग्रोथ होती रहती है और पौधे का ग्रोथ नहीं हो पाता है इस पौधे में फूल को आने से रोकने के लिए एक काम और किया जा सकता है इसको शाम के साथ बज़े के बाद तीन घंटे के लिए लाइट देना होगा और इसके लिए एक इलेक्ट्रिक बॉल्प का बंदोबस्त करना होगा और ये बॉल्प को पौधे का उंचाई से तीन फिट उपर रखना होगा और पौधा जैसे जैसे बड़ा होते जाएगा बल्ब को भी उसी हिसाब से 3 फीट का डिस्टेंस को मेंटेन करते हुए इसको और उपर उठाना पड़ेगा इस पौधे को ज्यादा घना और अच्छी ग्रोध के लिए इसका हेड को पिंच कर ले दोस्तो इस पौधे को अच्छी से ग्रोध कराना बहुत ज्यादा मुश्किल तो नहीं है लेकिन हाँ कुछ बातों का ध्यान आपको जरूर रखना चाहिए इस पौधे को बहुत ज्यादा धूप चाहिए इस पौधे को कम से कम पानी चाहिए और इसलिए इस पौधे के लिए जो गमले में आप मिट्टी यूज़ करेंगे उसमें अच्छे से water drain होना बहुत जरूरी है क्योंकि ज्यादा पानी का जमा होना इस पौधे को नुक्सान पहुँचा सकती है इस पौधे को गमले में बिठाने के लिए 6 से 8 इंच साइज के गमले काफी होंगे दोस्तो अब यह बात करते हैं कि इस पौधे के लिए soil mixture यानि की मिट्टी को कैसे तयार किया जाए दोस्तो सबसे पहले गमले का capacity का एक भाग मतलब 25% मिट्टी ले ले अब इसमें 3 भाग मतलब 75% गुबर का खाद मिला दें अब इसमें bone meal 50 gram, horn meal 100 gram, furodon आधी चमच और super phosphate एक चमच मिला दें अच्छे नतिजे पाने के लिए आप चाहें तो थोड़ा सा बालू इसमें mix कर सकते हैं अब इन सबको अच्छे से mix करके गमले में लेके उसमें इस पाधे को लगा सकते हैं इसमें बालू mix करने के पीछी ये कारण है कि इसमें बालू mix करने से water training अच्छी होगी और ऐसा इसलिए करना चाहिए क्योंकि इस पाधे को ज़्यादा पानी नहीं चाहिए गमले में पानी जमा होने से इस पौधे को नुक्सान हो सकती है दोस्तो अब यह बात करते हैं इस पौधे की खाने के बारे में दोस्तो इस पौधे को गमले में लेने के बाद 10 दिन तक कोई खाना ना दे सिर्फ थोड़ा-थोड़ा पानी ही दे और 10 दिन के बाद 12-61-00 fertilizer 1 gram पर plant दें और जैसे जैसे ये पोधा बढ़ा होगा ये fertilizer 1 gram से बढ़ा कर 2 gram तक कर सकते हैं और ये fertilizer हफ्ते में एक बार जरूर दें और इस पोधे का दूसरा खाना हो गया एक लिटर पानी में 2 gram सरसो की खली और 0.5 gram DAP मिक्स करके 3 दिन तक छोड़ दें और चोथा दिन में इस मिश्रान को पोधे को फीड कराएं और इस खाने को हफ्ते में एक बार जरूर दें दोस्तो इस पोधे के अच्छी ग्रोध के लिए इसको भरपूर धूप चाहिए लेकिन फूल लेने के लिए इसको छाया में रखना पड़ेगा दोस्तो इस पोधे के अच्छी ग्रोध के लिए हफ्ते में एक बार सुपर सुनाटा स्प्रे करना होगा इसके लिए आपको 1 ml सुपोर सोनाटा 1 लिटर पानी में मिला कर पोधे के उपर स्प्रे करना होगा इस पोधे की अच्छी ग्रोथ के लिए शुरू-शुरू में आने वाले बड्स यानि के कली को हटा दे क्योंकि अगर पोधे में फूल आना शुरू हो जाएगा तो इसकी ग्रोथ स्लो हो जाएगी दोस्तो अब आई ये बात करते हैं कि अपने पोधे को फंगस से कैसे बचाए दोस्तो इस पोधे को फंगस से बचाने का तरीका बहुती आसान है इसके लिए आपको एक लिटर पानी में वान फोर्थ चम्मच से फंगिसाइड को मिला कर एक घोल बनाए और इसको मिट्टी को पर डाल दे दोस्तो अब आई ये बात करते हैं कि इस पोधे को कौन-कौन सी इंसेक्ट यानि की कीडे से खतरा है और उस से कैसे छुटकरा पाया जाए दोस्तो इस पोधे को दो तरह की इंसेक्ट यानि की कीडे से खतरा है और वो दोनों हो गया थ्रिप्स और रेड मैट्स अपने पोधे को थ्रिप्स से बचाने के लिए दो ग्राम एडमायर छे लिटर पानी में मिला कर पोधे के उपर स्प्रे कर दें या फिर एक मिली लिटर कॉंफिडर एक लिटर पानी में मिला कर पोधे के उपर स्प्रे कर सकते हैं और रेड मैट्स से छुटकरा पानी के लिए एक मिली लिटर काका एक लिटर पानी में मिला कर पौधे के उपर स्प्रे करना होगा या फिर 1.5 मिली लिटर थिटा एक लिटर पानी में मिला कर पौधे के उपर स्प्रे करना होगा दोस्तो इन सब तरीकों को अपना कर हम अपने बगीचे में बहतरीन क्वालिटी के सुन्दर सुन्दर फूल खिलाए हैं और हमारा पूरा विश्वास है कि इन तरीकों को अपनाने से आपको भी अच्छे नतीजे जरूर मिलेंगे तो दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही आप हमें जरूर लिखें कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा अगर आपको सही में हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक करके अपने दूसरे दोस्तों के साथ भी जरूर सेर करें ताकि इस वीडियो का लाव आपके दूसरे दोस्तों को भी मिल सकें और इसी तरह के गार्डेनिंग और बागवाने से संबंधित और वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन मेल को भी जरूर प्लिक करें इससे जब कभी हम कोई नया वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे और अन्त में अपना किमती समय देखकर हमारे वीडियोस को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद